किताबे करती हैं बातें, बीटे जमाने की, दुनिया की, इंसानों की, आज की, कल की, एक-एक पल की, क्या तुम नहीं सुनोगे? इन किताबों की बातें, किताबे कुछ कहना चाती है, तुम्हारे पास रहना चाती है सब्धर हाश्मी की ये कवीता हमें बताती है कि किताबे हमारे जीवन में कितना एहम किरदार अदा करती है और यही बात उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाद की एक अपील से भी सामने आई है उन्होंने कहा है कि किताबों को कूड़े में फेकने के बजाए या फिर रदी मान कर बेचने के बजाए किसी भी विद्यालियन की लाइबरेरी में दान कर दे या फिर किसी बच्चे को दे दे अच्छी पुस्तकें जहां भी मिलती हैं प्रकासन मिलती हैं उसको हमें अपने पास रखने का प्रियास करना चाहिए अगर हमारे पास ब्योस्ता नहीं है तो कमसे का हम अपनी अच्छी पुस्तक लाइबरेरी में देने की आदत भी टालें public library में, school की library में अब जैसे आप high school पास करने के बाद अगली ककसा में जाएंगे अगली ककसा में जाने के बाद आपके बास high school की जो books होंगे जो किताबे होंगी आपकी आपका दहित तो बनता है कि उस पुस्तक को घर में कोड़ेदान में फेंकने की वज़ा है या रद्दी में बेशने की वज़ा है उसे अपने अस्तर पर विद्याले की लाब्रेरी को अगर आप दान कर दें किसी गरीब बच्चे को दे दें यह आपको और अपने भावक की सहमती से इसको आगे बढ़ाना चीए कई बच्चे पढ़ सकते हैं लाब्रेरी में जाएगा तो उसी पुस्तक को कई बच्चे देख पाएंगे और हमारा प्रियास होना चीए कि यह प्रक्रिया आगे बढ़े दरसल योगी आधित्यनात ने अभी हाल ही में मेधावी विद्यारती संवाद 2022 के अंतरगरत आज के दिन यूपी बोर्ड के दसवी के परिक्षा में उत्तीन हुए लकनों के दस मेधावी चात्र उनके शिक्षक और अभिवक्ताओं के साथ एक संवाद किया जिसमें उन्ह ऐसी ही बाती की